So hello everyone, very good evening all. स्वागत है आप सभी का Nursing Adda247 में। मैं विवेक कुमार शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। और आज की खबर बड़ी इंटरेस्टिंग है, शानदार खबर है। ये वीडियो देखकर आप लोगों को खुद को ये एहसास होगा कि यार इस बार कुछ खास होने वाला है राजस्थान में। Rajasthan CHO, NHM और नर्सिंग ऑफिसर तीन वैकेंसी, बड़ी वैकेंसी आने वाली है। सीएम ने ऐलान किया है, भजनलाल शर्मा जी ने ऐलान कर दिया है कि दस हजार से भी और टोटल से ten thousand eight hundred eighty eight post है वो आप लोगों के लिए नर्सिंग में आने वाली है। बहुत बड़ी खबर है आप लोगों के लिए, राजस्थान के उन सभी एस्पिरेंट्स के लिए, नर्सिंग एस्पिरेंट्स के लिए जो लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं, लंबे समय से CHO, NHM, nursing officer की इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए बड़ी खबर है। क्या है पूरी खबर, पूरी बताता हूं आप लोगों को, अच्छे से डिटेल में बताता हूं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक जरूर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा। देखिएगा क्या है पूरी खबर। सीएम के एक लाख लक्ष्य को पूरा करेगी हेल्थ की फोर्टी थाउजेंड, चालीस हजार भर्तियां। मैं एक बार पूरी खबर पढ़ के सुना देता हूं, थोड़ा सा इसको जूम भी कर देता हूं आप लोगों के लिए पहले तो, ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखेगा ये। ठीक है, अब आपको दिख भी रहा होगा ये अच्छे से। मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा, देखिएगा, मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने एक दिन पहले वादा किया और अगले कुछ माह में चालीस से पचास हजार भर्तियां आएगी। सीएम के लक्ष्य को पूरा करने के लिए चिकित्सा विभाग ने कमर कस ली है। विभाग ने अगले साल जून तक करीब पैंतालीस हजार पदों पर पदस्थापन मतलब ट्रांसफर और नई भर्तियों का प्लान बनाया है। इसमें nursing officer, pharmacist, ANM, lab technician की भर्तियां होंगी। प्रदेश में सबसे बड़े Rajasthan health science university and medical science RUHS में अगले साल जून में स्पेशलिटी के चार सौ डॉक्टर्स की भर्ती भी होगी। गैजिटेड, नॉन गैजिटेड छह हजार पांच सौ पदों पर भर्ती होगी। आरजीएमएस कॉलेज में तीन हजार सोलह पदों पर भर्तियां होना तय है। विभाग के अधिकारियों ने बताया कि अब तक सहायक रेडियोग्राफर और लैब टेक्नीशियन के तीन हजार एक सौ आठ पदों पर पोस्टिंग दी गई है। इसके अलावा एएनएम के चार हजार सैंतालीस पदों पर भर्ती हो चुकी है, ज्वाइनिंग भी दिया, दी जा चुकी है। विभाग के अफसरों ने बताया कि नवंबर में नर्सिंग ऑफिसर की करीब आठ हजार सात सौ पदों पर भर्ती की जाएगी। यह परमानेंट वाली जो परसेंटेज बेस पर थी उन पर भर्ती करेंगे नवंबर में होने वाली, मतलब उनकी वैकेंसी, मतलब उनके बारे में आने वाला है। इसके अलावा अब देखो अपकमिंग देखो, डेंटल के छह सौ पोस्ट पोस्टिंग होगी दिसंबर में, फार्मासिस्ट के तीन हजार छियासठ और मेडिकल ऑफिसर के बारह सौ बीस पर पोस्टिंग का प्लान है। जनवरी दो हजार पच्चीस में एएनएम के तीन हजार अट्ठावन और CHO के बावन सौ साठ और नर्सिंग ऑफिसर के तेईस सौ अड़तीस पदों पर भर्ती होगी। और फरवरी और मार्च में, अब देखो ये नया है, फरवरी और मार्च में दो हज़ार पच्चीस में प्रदेश के नेशनल हेल्थ मिशन के दस हजार आठ सौ पदों पर भर्तियां होना तय है। मतलब NHM की भर्ती आने वाली है, CHO की भर्ती आने वाली है और आप लोगों के लिए नर्सिंग ऑफिसर की और भर्तियां भी आने वाली है। हालांकि आपने देखा होगा शायद NHM और CHO की तो एग्जाम डेट भी आ चुकी है, छह जून को जो है उनका एग्जाम होगा। अब पोस्ट डिटेल्स के बारे में कितनी पोस्ट पर होने वाला है, क्या होने वाला है, वो तो खैर सारी खबर जल्दी मिलने वाली है। लेकिन अभी तो ये यकीन मानिएगा कि छह जून को CHO और NHM दोनों का एग्जाम होगा और लगभग पांच छह हजार पोस्ट तो CHO और NHM दोनों को मिलाकर होने वाली है। और CHO और NHM के लिए आप लोग एलिजिबल हैं, नर्सिंग भी और जीएनएम वाले भी, तो आप अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। तो ये लक्ष्य को पूरा करने वाली है। हालांकि अभी CHO का वेरिफिकेशन भी चल रहा है, उनकी भी भर्तियां, उनकी भी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की लिस्ट निकलने वाली है। और साथ ही साथ जीएनएम की भी जो है वो उसे 27 नवंबर को उसकी भी एग्जाम की, या मैं बोलूँ कि उसकी डेट शीट जो है, या मैं बोलूँ कि पोस्टिंग की जो लिस्ट है वो निकलने वाली है। तो बस आप एकदम कमर कस लीजिए, अपनी तैयारी को चार चांद लगा दीजिए। और इस बार बस एक ही बात है, इस बार सिलेक्शन होना ही चाहिए। वो कहते भी है ना कि जीवन की अभी तो कई इम्तिहान बाकी है, अभी तो असली उड़ान बाकी है, और अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमी, अभी तो सारा आसमां बाकी है। तो ये आप लोगों के लिए एक बहुत बेहतरीन जो है वो खबर होनी चाहिए, जहां CHO, NHM और नर्सिंग ऑफिसर तीनों की भर्ती आने वाली है। अब एग्जाम होगा, मेरिट बेस होगा, जो भी होगा। हालांकि देखो CHO और NHM का तो एग्जाम ही होगा। अब नर्सिंग ऑफिसर की किस बेस पर आती है, मेरिट बेस पर आती है, परसेंटेज बेस पर आती है, क्या होता है, वो सारी खबर भी आप लोगों के सामने मैं जल्दी लेकर आने वाला हूं। तो बस स्टे ट्यून्ड, सब्सक्राइब करिए Nursing Adda247 को और वीडियो को जरूर लाइक करिएगा अगर आपको पसंद आया तो। मिलते हैं आप लोगों से अगले नए वीडियो में। Till then thank you so much, all the very best. और बस एक ही बात याद रखिएगा, CHO के लिए डेली Nursing Adda247 पर डेली सुबह 11 बजे Rajasthan CHO, बिहार CHO और यूपी CHO के लिए जो है वो ऑलरेडी तैयारी चल रही है, तो आप उसको अभी भर सकते हैं। तो आप अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हैं शानदार तरीके से, और साथ ही साथ जो है वो एक कदम बोलते हैं ना कि सफलता की तरफ बढ़ा सकते हैं। तो बस अभी कमर कस लीजिए और CHO के लिए हो जाइए तैयार। आ, ये मानिएगा 6 जून, अच्छा कई बच्चों का ये भी कंफ्यूजन था कि 6 जून को CHO और NHM एक दिन में कैसे होगी, तो वो जो आलोक राज है, और हम बोले कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष, उन्होंने ये बताया है कि जैसे अगर दोनों आपने दोनों फॉर्म भरे तो वो एक फॉर्म आपका सुबह की शिफ्ट में है तो दूसरा एग्जाम जो है वो आपको सेकंड शिफ्ट में लगेगा, मतलब दोनों एक साथ नहीं होगी, अलग-अलग होगी। तो बस आप दोनों, आप CHO और NHM की तो तैयारी स्टार्ट कर ही दीजिए और बहुत जल्दी इसके बारे में और भी बहुत सारी खबर आपको मिलने वाली है। थैंक यू सो मच, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में। Till then bye bye, take care, thank you so much, all the very best.